में 4 मतदान केंद्रों पर एक बार फिर से वोटिंग होगी। पोलिंग पार्टी की बस में आग लग गई थी और 4 evm जल गई थी। 4 बूथों पर कल देखा गया कि तैयारियां की गई थी मतदान को लेकर और आज कुल 3037 मतदाता वोट डालेंगे। पहली बार मध्यमा उंगली पर स्याही लगेगी और 7 मई के दिन तर्जनी उंगली पर स्याही लगी थी। रिशु हमारे साथ जुड़ गए हैं। रिशु, आप कहां पर इस वक्त मौजूद हैं, किस मतदान केंद्र पर मौजूद हैं, वोटरों में क्या जागरूकता नजर आ रही है?
जी देखिए, इस समय चिखलीमाल जो मतदान केंद्र है वहां पर मतदान सुबह 7 बजे से ही शुरू हो गया था। बाकी मतदान केंद्रों में भी जो है बाकी जो 3 मतदान केंद्र और हैं, कुल 4 मतदान केंद्र हैं, चारों जगह मतदान शुरू हो चुका है। बहुत ही शांतिपूर्ण तरीके से मतदान हो रहा है और सबसे अच्छी बात यह है कि यहाँ पर 3 दिन के भीतर मतदान दूसरी बार मतदान करने के लिए मतदान केंद्रों तक आए हैं। ये बहुत बड़ी बात होती है क्योंकि 7 मई के दिन ही सभी मतदाताओं ने मतदान किया था और उसके बाद आज फिर वो 10 मई के दिन मतदान करने के लिए आ गए हैं। ये बहुत बड़ी बात होती है। और जिस तरह से प्रशासन को संदेह था कि मतदान करने दोबारा लोग नहीं आएंगे, वो गलत साबित हुआ और लोग मतदान केंद्र पहुंच रहे हैं। सुबह से कतार में खड़े थे ग्रामीण और मतदान कर रहे हैं। कुल 3037 मतदाता इन 4 मतदान केंद्रों में हैं कुल। और आज एक सबसे नई बात जो ये हो रही है 72 साल के लोकसभा चुनाव के इतिहास में Baitul में कि मध्यमा उंगली में भी स्याही लगाई जाएगी, क्योंकि 7 मई के दिन एक बार मतदान जो कर चुके थे उनकी तर्जनी उंगली में स्याही लगाई जा चुकी थी बाएं हाथ की, और आज मध्यमा उंगली में भी स्याही लगेगी। बस जो कि मतदान दलों को लेकर लौट रही थी 7 मई के दिन, वो एक हादसे का शिकार हुई, जिसके कारण आज पुनर्मतदान यहाँ पर हो रहा है। और चारों मतदान केंद्रों में सुबह 7 बजे से ही शांतिपूर्ण ढंग से मतदान जारी है। प्रशासन ने काफी पुख्ता इंतजाम यहाँ पर कर रखे हैं चारों मतदान केंद्रों पर।
ठीक है, बहुत शुक्रिया रिशु जानकारी साझा करने के लिए। तो अभी लगातार जो है वोटिंग जारी है और वोटिंग का जो सिलसिला है वो आगे भी इसी तरह देखने को मिलेगा, क्योंकि 4 evm आग की वजह से जल गई थी, बस में आग लगने की वजह से, इसके बाद एक बार फिर से वोटिंग हो रही है।